नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, देश के बहुत से राज्यों में आज भी लड़कियों को एक बोझ की तरह ही देखा जाता है, जिसकी वजह से भ्रूण हत्या के मामले भी सामने आते रहते हैं। ऐसी ही समस्याओं का अंत करने के लिए बिहार राज्य ने एक नई योजना की शुरुआत की है एंड इस योजना का नाम है Mukhyamantri Kanya Suraksha Yojana. इस योजना के जरिए राज्य में पैदा होने से लेकर ग्रेजुएट होने तक सरकार लड़कियों के परिवार को आर्थिक मदद मुहैया कराएगी। Mukhyamantri Kanya Suraksha Yojana एम के एस वाई के माध्यम से राज्य की गरीब एवं निर्धन परिवार की लड़कियों को सरकार इक्यावन हज़ार सौ रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान करेगी। दोस्तों, यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बिहार Mukhyamantri Kanya Suraksha Yojana से जुड़ी तमाम जानकारियाँ मुहैया कराऊंगा। अगर आप भी इस योजना में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म भरना चाहते हैं या इसकी पात्रता या लाभ जानना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो में ज़रूर एंड तक बने रहिएगा। सारी बातें यहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पर उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर वीडियो में सबसे पहले हम जान लेते हैं Mukhyamantri Kanya Suraksha Yojana से जुड़े लाभ के बारे में। किसी योजना के तहत आपको यहाँ पर क्या-क्या लाभ देखने के लिए मिलेंगे। दोस्तों यहाँ पर Mukhyamantri Kanya Suraksha Yojana के लाभार्थियों को सरकार इक्यावन हज़ार सौ रुपये देगी। बेटी का बाल विवाह ना हो और उसे स्नातक तक पढ़ाया जाए, इसके लिए ये धनराशि जो है अलग-अलग समय पर वितरित किया जाएगा। यानी कि ये जो इक्यावन हज़ार सौ रुपये की धनराशि है ये आपको एक बार में देखने के लिए नहीं मिलेगी, ये आपको कुछ-कुछ काल यानी कि कुछ-कुछ समय अंतराल पर देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों बिहार की डेढ़ करोड़ से ज़्यादा लड़कियों को इस योजना के तहत लाभ दिया जाएगा। इससे देश में महिलाएं भी अधिक मात्रा में पढ़ लिख पाएंगी। गरीब परिवार की लड़कियों के यहाँ पर पैदा होने से पहले पैसा मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो भ्रूण हत्या के मामले थे वो भी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएंगे एंड यहाँ पर महिलाएं भी सभी क्षेत्रों में आगे बढ़ सकती हैं। रूढ़िवादी सोच पर यहाँ पर जो पैसे की वजह से रोक लगता था उसमें भी यहाँ पर बदलाव आएगा, बाल विवाह पर रोक लगेगा एंड यहाँ पर दोस्तों देश में शिक्षित लोगों की जो तादाद है वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकती है। दोस्तों यहाँ पर वीडियो में अब आगे की तरफ बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं बिहार Mukhyamantri Kanya Suraksha Yojana के तहत यहाँ पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो इसमें यहाँ पर आपको क्या पात्रता और दस्तावेज देने होंगे। तो यहाँ पर अगर लड़की का जन्म होता है तो आवेदन करने वाले परिवार को अस्पताल द्वारा जारी प्रमाण पत्र देना होगा, जिसमें यह दिया गया हो कि आपकी पुत्री यहाँ पर पैदा हुई है, यानी कि आपको यहाँ पर एक बर्थ सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होगा या फिर ऐसा कुछ डिटेल जिससे ये पता लग सके कि यहाँ पर आपकी बच्ची का जन्म इस अस्पताल में हुआ है। दोस्तों योजना का लाभ केवल बिहार की लड़कियों को दिया जाएगा। दोस्तों ऐसा नहीं है, अगर आप यहाँ पर अन्य स्टेट से बिलोंग करते हैं तो ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सभी स्टेट्स के लिए ये योजनाएं चलाई जा रही है अलग-अलग नाम से।
अगर आप यहाँ पर किसी और स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में अपने स्टेट का नाम लिखिए, मैं उस पर भी आपको एक वीडियो बना के दिखा दूंगा कि आपके यहाँ पर स्टेट में कैसी योजनाएं किस तरीके से चलाई जा रही है। दोस्तों यहाँ पर योजना का लाभ केवल गरीब वर्ग के तबके की लड़कियों को दिया जा रहा है। अगर इस योजना में आवेदन करने वाले की पुत्री बड़ी हो गई है तो उसके आधार कार्ड की आवश्यकता होगी, यानी कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर आपकी जो बच्ची है छोटी होगी तभी आप इस योजना के तहत आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आपकी बच्ची बड़ी भी हो गई है, बस ज़रूरी ये है कि उसका शादी ना हुआ हो एंड यहाँ पर वो पढ़ाई कर रही हो, तभी आप इस योजना के तहत उसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों योजना में आवेदन करने वाला जो परिवार है किसी भी सरकारी नौकरी पर नहीं होना चाहिए। सरकार को टैक्स देने वाले परिवार भी इस योजना का लाभ नहीं ले पाएंगे। आवेदन करने वाले जो व्यक्ति है उसके पास यहाँ पर आधार कार्ड एंड यहाँ पर बैंक की संपूर्ण डिटेल होनी बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि बैंक में ही आपको इक्यावन हज़ार सौ रुपये की धनराशि धीरे धीरे दी जाएगी। दोस्तों आवेदनकर्ता के पास मोबाइल नंबर ज़रूर होना चाहिए। योजना में किसी भी उम्र की लड़की आवेदन कर सकेगी। बैंक खाते के यहाँ पर आपको पूरी डिटेल देने होंगे। एंड यहाँ पर दोस्तों इस योजना में आवेदन करने के लिए आपको नज़दीकी आंगनबाड़ी केंद्र पर जाना होगा। यहाँ जाकर आपको एक आवेदन फॉर्म लेना होगा। अब इस आवेदन फॉर्म को भरना होगा आपको एंड यहाँ पर जो भी ज़रूरी दस्तावेज होंगे सभी को आपको उसमें अटैच करना होगा। इस तरह आपका यहाँ पर योजना में रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। सभी जानकारी सही पाए जाने पर आपको योजना का लाभ मिलना वो शुरू हो जाएगा। अगर आप इस योजना से जुड़ी कोई अन्य जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑफिशियल वेबसाइट MKSY का लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। आपको सिंपली लिंक पर टैप करना है। इसके बाद यहाँ पर आप इसकी पूरी डिटेल को अपने आप भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।